पश्चिम बंगाल के कंचन जंगा एक्सप्रेस हाथसे की सुर्वाथी जाच में खुलासा हुआ है कि मालगाडी के चालक धल और जलपाई गुडी डिवीजन के परिचालन विभाग की लापरवाही से हाथसा हुआ सोमवार को एक मालगाडी ने कंचन जंगा एक्सप्रेस को दारजेलिंग जिले के फांसी देवा इलाके में पीछे से टक्कर मार दी थी इस आधसे में दस लोगों की मौत हो गई थी मरने वालों में या त्री ट्रेन का गार्ड और मालगाडी का चालक भी शामिल है हादसे के बाद रेलवे बोर्ड की चेयर पर्षन जया वर्मा सिनहा ने कहा था कि मालगाडी के ड्राइबर ने सिगनल को अंदेखा किया जिस वज़े से या हादसा हुआ रेलवे सेप्टी कमिशनर इस हादसे की ब्रिष्टित जाँच कर रहे हैं वही हादसे के तुरंत बाद रेलवे ने 6 वरिष्ट अधिकारियों के एक टीम बनाई जिससे शुरुआती जाँच का जिम्मा सौप दिया गया था अब जाँच समीती ने अपने रिपोर्ट दाखिल कर दी है इस एपोर्ट के मुताविक पाच अधिकारियों ने पाया है कि हादसे में मालगाडी के ड्राइवर ने सिगनल का उलंगन किया साथी स्पीड लिमिट का भी उलंगन किया वहीं एक अधिकारी का कहना है कि निव जलपाई गुडी रेल डिवीजन के परिचालन विभाग की लापरवाही से और रानी पात्रा और चतर हाट जंक्सन के रूट को सुरक्षित करने के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठाया जासका जात समिती के अधिकतर सदस्यों का मानना है कि मालगाडी के चालक ने नियमों का पालन नहीं किया और खतरनाक तरीके से आटोमेटिक सिगनल को पार किया इसके साथ ही ट्रेन की स्पीड नियमों से जादा रखी जिस वज़े से दोनों ट्रेनों की टककर हुई आपको बता दें कि हादसे के बाद नियुजलपाई गुरी डिवीजन के चीफ लोको इस्पेक्टर ने बताया कि 17 जून की सुबह 5 बचकर 50 मिनट पर आटोमेटिक और सेमी आटोमेटिक सिगनल काम नहीं कर रहे थे ऐसी स्थिती में नियमु के मुताबिक पूरे सेक्टर यानि की रानी पात्रा से लेकर चतर हाट जंगसन को पूरी तरह से बॉक सिस्टम में बदला जाना चाहिए था और सेक्टर पर एक समय में एक ही ट्रेन को गुजरने की अनमती दी जानी चाहिए थी जांस रिपोर्ट के अनुसार कंचन जंगा एक्स्प्रेस सुबह आठ बजकर 27 मिनट पर रानी पात्रा स्टेशन से निकली थी और सिगनल खराब होने की वज़ा से उसे टी बाई ए 912 और टी 979 फॉर्म जारी किये गए थे टी बाई ए 912 फॉर्म जारी होने का मतलब होता है कि ट्रेन सभी लाल सिगनल को पार कर सकती है वही दूसरी तरफ फॉर्म टी 379 जारी होने का मतलब होता है कि ट्रेन दो सिगनल तुरंद पार कर सकती है लेकिन उसकी स्पीड 15 किलोमीटर प्रति घंटे तक होनी चाहिए जाज में खुलासा हुआ कि मालगाडी को भी उसी अथोर्टी ने ये फार्म जारी किये और वो भी सिर्फ 15 मिनट के अंतराल पर सुभा 8 बस कर 42 मिनट पर रेपोर्ट में बताया गया है कि कंचन जंगा एक्सप्रेस एक खराब सिगनल पर रुक कर इंतजार कर रही थी तभी मालगाडी ने पीछे से आकर उसमें टक्कर मार दी इस टक्कर से मालगाडी के 5 कोच और 11 बोगिया छती रस्त हुई है लेकिन जांस रिपोर्ट में यह नहीं बताया गया है कि जब मालगाडी ने कंचन जंगा एक्सप्रेस को टक्कर मारी तो उस वक्त मालगाडी की स्पीड क्या थी वीडियो डिस्क अमरुजाला डॉट कॉम